अरे छुटकी तु यहां बैटी क्या कर रही है तुझे पता नहीं घर का सारा काम अभी तत पड़ा हुआ है कौन करेगा ये काम तेरा बाप करेगा मम्मी तुम इतना गुस्सा क्यों कर रही हो थोड़ी दिर मुझे पढ़ लेने दो उसके बाद में काम करूंगे दिन भर पढ़ाई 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 रुक आज मैं तेरी सारी किताबे जला दे रही हूँ नहीं मम्मी ऐसा मत करना मेरी किताब को फिर से मत जलाना मम्मी तुम जो कहोगी मैं वो करूंगी अब आई न अकल ठिकाने चलब जा जाकर भजार से सबजी लेकर आ और हाँ ध्यान से सुन ले जहां कम दाम की सबजीया मिलेंगी वहीं से लेकर आना ले ये पैसे इसमें सारी सबजीया आ जानी चाहिए ये क्या मम्मी तुम तो 50 रुपीज ही दे रही हो इसमें तो सबजीया पूरी नहीं आ पाएंगी पागल लड़की अभी तो मैंने तुझे बताया जहां सबसे कम दाम की सबजीया मिलेंगी वहीं से लेना चल अब जा जल्दी से जबान मत चला जातो रही हूं मम्मी तुम इतना जोर से क्यों टाट रही हो मुझे टर लगने लगता है चुटकी आलू बजार से सबजी लेने चली जाती है भाईया मुझे बैंगन चाहिए जो सबसे कम दाम वाली हो वही देना है ना ये लो और हाँ भाईया थोड़े टमाटर भी देना सस्टे दाम वाले ठीक है अभी देता हूं सबजी वाला सड़ी गली सबजियों को चुटकी को दे देता है चुटकी खुशी खुशी सबजी लेकर घर आती है चुटकी तो सबजीया ले आई चल जूले को इधर लेकर आ हाँ मा लेकर आती हूँ और ये लो पैसे कुछ बची हुए है अरे ये क्या तू ये कैसे बैगन और टमाटर लाई है ये तो पूरी सड़ी हुई है मैंने तो कमदाम वाली लाने को कहा था सड़ी हुई लेकर आने को नहीं बोला था चली से जल्दी लेकर जा और वापस करके दूसरी लेया मा तुमी ने तो कमदाम वाली सबजी लाने को कहा था मैं अब इसे बदल लेकली नहीं जाऊंगी तुझे तो जा नहीं पड़ेगा अगर तू नहीं गई तो तुझे मार मार कर तेरी चमड़ी उधिर दूँगी एक एक पैसा कमाने में बहुत समय लगता है और तुने एकी जटके में उसे खतम कर दिया अब तू बता मैं इस सड़ी गली सबजीयों का क्या करूँ मैं तुझे कहती हूँ इसे लेकर जा और वापस करके पैसे लेया ठीके देखती हूँ चुटकी वापस उस सबजीयों को लेकर उस सबजी वाली के पास पहुँचती है भाईया मैंने तुमसे कम दाम वाली सबजी मांगी थी सड़ी गली नहीं, तुम इसे वापस करके मुझे पैसे दे दो क्या बोली, मैं तेरी सब्जिया वापस नहीं करता भाया वापस कर दो न, मेरी मा मुझे बहुत मारेगी मैं कहता हूँ, तू जल्दी बाग यहां से चुटकी घर लोटती है, उस समय, उसकी सोते लिमा दर्वाजे पर ही करी थी, और वो बहुत गुसे में थी क्या हुआ चुटकी, तूने सब्जी वापस कर दी? नहीं मा, सब्जी वाला वापस नहीं कर रहा है और उसने कहा है, तुझे जो करना ही कर ले आज मेरा गुसा चड़ गया है, मैं तेरी चमडी उधेर कर रहूँगी आलू मा, चुटकी को स्टिक से पेटने लगती है आ, मा मुझे मत मारो, मुझे चोट लग रही है, मा मुझे मत मारो मैं तेरी आज हड़ी पसनी एक कर दो गी चुटकी के रोने की अवास संकर, उसका पती अपनी कमरे से बाहर निकल कर आता है छोड़ी, तू इतना क्यों चिल्दा रही है क्या बताऊं जी, इस लड़की से तो धंका एक भी काम नहीं होता समझा समझा कर ठक जाती हूँ, लेकिन ये तो कुछ सिंती ही नहीं अरे बात क्या है, वो मुझे बताओ, तुम इसे क्यों पीट रही हो ये देखिए जी, आप ही देख लीजिए सारी सबजिया, गली सड़ी लाई है अब आप ही बताईए मैं खाने में क्या बनाऊ अरे हाँ भाग्यवान, ये तो सारी सड़ी गली है मैंने सुना था, तु इसे कह रही थी, कम दाम वाली सबजिया लाने को बता, ये तो तुमारी ही गलती है न, अच्छे दाम देती, अच्छी सबजिया ले आती इसमेज मासूम बच्ची की क्या गलती है पापा देखो न, मा मुझे कबसे पीट रही थी, तुमने आकर मुझे बच्चा लिया नहीं तो मा भी मुझे मारती ही रहती, मेरी मा बहुत गंदी है, मैं इसे बात नहीं करूंगी नहीं बेटा ऐसा नहीं कहते, वो तुमारी मा है, अभी कुछ सा है, फिर ठीक हो जाएंगी, तो चल मेरे साथ, मैं तुझे टौफी दिलाऊंगा अभी के लाड़ प्यार की वज़ा से बिगड़ चुकी है, अगर अभी से ये सब नहीं समझेगी, तो दूसरे घर जाएगी, तो क्या करेगी अरे भाग्यवान, भविश्य की चिंता क्यों करती हो, जब समय आएगा तो देखा जाएगा, अच्छा, तू अब जा, दूसरी सबजी लेया, मैं इसे लेकर टौफी दिलाने चाता हूँ इतना कहकर गोलू आलू अपनी बेटी को लेकर बजार चीज दिलाने चला जाता है, तो ये थी आज की कहानी, आज का सवाल ये है, चुटकी की मा सबजीया लाने के लिए चुटकी को कितने पैसे देती है, अगर आपको पता है, तो आप हमें कॉमेंट करके ज़रू बताए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक और ऐसी ही कहानिया देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें